हेलो दोस्तों, HINDI MIRROR पर फिर से आपका स्वागत है। अभी के जो हम कंटेंट लेकर आए हैं MCQs हैं, क्योंकि सभी को मालूम है कि आपके जो हिंदी सभी पेपर में, हिंदी में क्या सभी पेपर में आपके MCQs आए थे 10 से 15 के बीच में। किसी पेपर में आपके 10 क्वेश्चंस MCQ थे, किसी में आपके 15 MCQ थे। तो हम आपके लिए 100 क्वेश्चंस के आसपास लेकर क्वेश्चन आए हैं, लेकिन इसमें हम सभी क्वेश्चंस नहीं बताएँगे आपको। हमें जो लगेगा कि इम्पोर्टेंट है वही क्वेश्चन आपको कहेंगे कि इसको तैयार कर लीजिए। हो सकता है कल आपके जो 10 से 15 के बीच क्वेश्चंस आते हैं तो उसमें से आपके 12 से 13 क्वेश्चंस यहाँ से आ जाएँ। चलिए पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा, और जो स्टूडेंट्स अभी तक नहीं जुड़े हैं HINDI MIRROR से, सब्सक्राइब नहीं किया है और वीडियो का जो है बेनिफिट्स उठा उठाते हैं तो उन्हें सब्सक्राइब कर लेना चाहिए और साथ में बेल आइकन को हिट कर देना चाहिए, क्योंकि आने वाले टाइम में जितने भी बेनिफिशियल वीडियो मिलेंगी वो तभी आपको मिल पाएँगी। और साथ में जितने भी स्टूडेंट अभी हमसे जुड़ चुके हैं लाइक कर दीजिए और साथ में शेयर कर दीजिए उन स्टूडेंट्स के लिए जो कि आप ही की तरह BA THIRD YEAR की तैयारी कर रहे हैं हिंदी की, और कल मॉर्निंग में जिनका पेपर है सभी के लिए हमारी तरफ से बेस्ट ऑफ लक। और यहाँ से MCQ ज़रूर आएँगे जो मैं आपको कराऊंगी, तो बने रहना है। और आंसर बिल्कुल सामने है आपके, साथ में क्वेश्चन के साथ साथ आंसर भी है, तो कोई ज़्यादा आपको टाइम भी नहीं लगेगा तैयार करने में। तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में हिंदी के साथ कौन सी भाषा सहभाषा के रूप में उल्लिखित है? तो वह अंग्रेजी है। ठीक है, इसको आप तैयार कर लीजिए। निम्नलिखित में से खड़ी बोली के रूप में सम्मिलित नहीं है, तो मैथिली नहीं है, क्योंकि भाषा से संबंधित भी आपका जो फर्स्ट यूनिट है आपकी वो सारी आपकी भाषा पर ही आधारित है, तो भाषा से आपके क्वेश्चन ज़रूर बनेंगे। फिर नेक्स्ट है, हिंदी किस अनुच्छेद के अंतर्गत राजभाषा है? एक क्वेश्चन में आपका कन्फ्यूजन पैदा करते हैं एग्जाम में हमेशा, राष्ट्रभाषा और राजभाषा। तो याद रखिएगा हिंदी राष्ट्रभाषा नहीं है, हिंदी राजभाषा है और ये 343 अनुच्छेद के अंतर्गत है। नेक्स्ट है, राजभाषा किसे कहते हैं? जिस भाषा में देश का सरकारी कामकाज होता है उसे क्या कहते हैं? राजभाषा कहते हैं। आवेदन पत्र के अंतिम भाग में क्या लिखा जाना चाहिए? तो आवेदन के अंतिम भाग में आप लिखते हो ना प्रार्थी, प्रार्थनी, तो वो सब यहाँ पर लिखा जाना चाहिए, क्योंकि ये बहुत छोटे-छोटे क्वेश्चंस होते हैं लेकिन हमारा ध्यान नहीं जाता है, जिसकी वजह से हम क्वेश्चंस को गलत कर कर आ जाते हैं।
नेक्स्ट है, व्यक्तिगत औपचारिक पत्र किसे लिखे जाते हैं? तो ये लिखे जाते हैं संबंधियों को। औपचारिक पत्र, अनौपचारिक पत्र नहीं, औपचारिक याद रखिएगा। पत्र लेखन में किस गुण का होना आवश्यक है? आपके ये मैंने क्वेश्चन भी बताया है पत्र लेखन का, और यहाँ पर ये MCQ भी है। तो पत्र लेखन में संक्षिप्तता, स्पष्टता, यथार्थता, उपरोक्त सभी, तो तीन हेडिंग यहाँ पर आपको मिल गए। अगर आपसे पूछा गया कि पत्र लेखन के गुणों को बताइए तो तीन हेडिंग मिल चुके हैं, तो आप यहाँ से तीन हेडिंग भी उठाकर अगर क्वेश्चन आता है शॉर्ट में तो इसको आप कर सकते हो। नेक्स्ट है, सरकारी पत्र में आवश्यक है, इसको आप छोड़ सकते हो। अर्धशासकीय पत्र लिखे जाते हैं, अच्छा प्रश्न है। इसमें ए सी ए बी दोनों आएंगे, ठीक है, सी वाला जो है ए बी दोनों आएंगे। जब कोई गोपनीय विषय पत्र में लिखा हो, कई अनुस्मारक देने के बाद भी मामला लंबित पड़ा हो, तब अर्धशासकीय पत्र लिखा जाता है। टेंथ आप छोड़ सकते हो, अलेवन देख लीजिए। पल्लवन में स्पष्ट किया जाता है मूल भाव, मैंने बहुत अच्छे से समझाया था आपको, पल्लवन, संक्षेपण, टिप्पण, टिप्पणी सब समझाया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उनको देख लीजिए, ठीक है। मूल भाव मैंने वही बता दिया था। संक्षेपण का गुण नहीं है अपूर्णता, क्योंकि ये अपूर्ण नहीं होता है, ये पूर्ण होता है संक्षेपण। और यहाँ पर आपको इसकी विशेषताएं, गुण जो भी अब आपका क्वेश्चन बनता है संक्षेपण से, तो आपको तीन हेडिंग यहाँ पर मिल गए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन शैली कौन सी है? पत्राचार। फैक्स तो भी आया, टेलीफोन, टेलीफोन से पहले आया था, इंटरनेट अभी आया। पत्राचार सबसे पहले चलता था, हर तरह से चलता था। पहले कबूतर लेकर जाते थे, तो ऐसे ही बहुत टाइम से पत्राचार चला आ रहा है, तरीका अलग-अलग रहा हमेशा। भारतीय संविधान में हिंदी के साथ कौन सी भाषा सह भाषा के रूप में है? ये प्रश्न ऊपर आप देख चुके हो। चलिए आगे चलते हैं। निम्नलिखित में इसको आप छोड़ सकते हो, ठीक है। यहाँ पर ये प्रश्न जो है रिपीट हो रहे हैं। नेक्स्ट है, आवेदन पत्र के, ये भी आपका हो चुका है। यहाँ ये प्रश्न रिपीट हो रहे हैं, ये भी रिपीट हो रहा है, ये भी रिपीट है। यहाँ ट्वेंटी फोर रिपीट नहीं है। डाटा को बनाया जाता है इनपुट पद पर। डाटा के बारे में भी आपके यहाँ क्वेश्चन बनेंगे तो इनपुट पद पर बनाया जाता है। व्यवस्थित तथ्यों को क्या कहा जाता है? सूचना, सूचना के बारे में भी मैं आपको बता चुकी हूँ। पैकिंग प्रोसेसिंग क्या है, पैकेज प्रोसेसिंग क्या है, तो ये आप, आपका आएगा आंसर बैच प्रोसेसिंग। ऑनलाइन प्रक्रिया में क्या होता है? उपयोगकर्ता उपयोगकर्ता व कंप्यूटर सीधे जुड़े होते हैं। ईडीपी का क्या मतलब है? इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रक्रिया। शॉर्ट फॉर्म भी ज़रूर आएंगी आपके एग्जाम में। पल्लवन में स्पष्ट किया जाता है, हो चुका है, ये भी आपका हो चुका है, यहाँ पर रिपीट हो रहे हैं प्रश्न। हिंदी का पहला पत्र है, छोड़ दीजिए, नहीं पूछा जाएगा। दुनिया में यही एक, ये भी छोड़ दीजिए। समाचार के सूत्रपात एक तकनीक का क्या नाम है? लीड। लीड के बारे में मैंने आपको पढ़ाया था, जब मैंने आपको ये चीज़ बताई थी, सारा ही समाचार वाला पढ़ाया था, वहाँ पर लीड के बारे में मैंने आपको बताया था। बंगाली और हिंदी फारसी में निकलने गए पत्र का क्या नाम है? बंगदूत, ठीक है। नेक्स्ट है, मध्यवर्ती पृष्ठों की सज्जा का तरीका है। बहुत अच्छा प्रश्न है, एग्जाम में बन सकता है, क्योंकि आपके पृष्ठ सज्जा आपके सिलेबस में है। तो इसमें दोनों आएंगे, स्तूप मेकअप और द्वीप मेकअप, ठीक है, दोनों ही होते हैं, स्तूप मेकअप भी और द्वीप मेकअप भी। हेडलाइन का क्या अर्थ है? मुख्यांश। हेडलाइन का क्या अर्थ होता है? जैसे आपने कोई पूरा लिख दिया, वहाँ पर हेडलाइन आपने लिखी, कोई भी आपने तो कोई टॉपिक के ऊपर लिखना है तो वो हेडलाइन होती है कि मुझे इसके बारे में लिखना है, तो मुख्यांश होता है। मीडिया से अभिप्राय है पत्रकारिता, ठीक है, मीडिया क्या है? पत्रकारिता से। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के उपकरण कार्य करते हैं बिजली से, जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया होते हैं वो सब बिजली से चलते हैं। नेक्स्ट है, फीचर का सर्वाधिक गुण होता है। फीचर को अच्छे से पढ़ लीजिए, यहाँ से प्रश्न हंड्रेड परसेंट बनेगा। रोचकता और आकर्षण, ठीक है, दोनों ही होते हैं। लैपटॉप क्या है? Mini computer. रेडियो का आविष्कार किया, मैंने बताया था आपको, मार्कोनी ने। सिनेमा, वीडियो, टीवी का प्राण तत्व है चित्रात्मकता, मैंने आपको ये चीज़ समझाई थी चित्रात्मकता के बारे में। भारत में पहला टेलीविज़न बुलेटिन प्रसारित हुआ पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पैंसठ को। संचार प्रणाली के महत्वपूर्ण घटकों में नहीं है, ग्रहणकर्ता नहीं है। प्रश्न अच्छा है, एग्जाम में बन सकता है। इंटरनेट के प्रमुख कार्यों में नहीं है, क्या नहीं है? जावा, ठीक है, संचार भी है, आंकड़ों का आदान प्रदान भी है, संसाधनों का आदान प्रदान भी है। जावा क्या है? ये लैंग्वेज है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। संचार की प्रक्रिया जब बड़े पैमाने पर होती है तब उसे क्या कहते हैं? वैसे तो संचार होता है, लेकिन संचार जब हम बड़े पैमाने पे करते हैं वह जनसंचार कहलाता है। नेक्स्ट है, नई संचार भाषा को किसने जन्म दिया? विज्ञान और प्रौद्योगिकी ने। फिल्म मुख्यतः कैसा माध्यम है? फोटोग्राफिक माध्यम। सारे प्रश्न आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेडियो में किन तरंगों में काम लिया जाता है? ध्वनि तरंग में। आगे चलते हैं आपके किस, ये प्रश्न नहीं अच्छा है, ठीक है। किस विद्वान ने अनुवाद और भाषांतर को पर्याप्त माना है, इसको आप कर सकते हो। डॉक्टर भोलानाथ तिवारी ने। अनुवाद एक व्याख्यात्मक कला है, किस विद्वान ने कहा? नैरेटो पोगी आलो ने कहा। भारतीय संविधान में हिंदी के साथ कौन सी भाषा सहभाषा के रूप में उल्लिखित है? अंग्रेजी। ये प्रश्न कई बार आ चुका है, हो सकता है एग्जाम में ज़रूर आए। सर्जनात्मक किसे कहते हैं? भाषा के नए प्रयोग को कहते हैं। आगे ये आप कर चुके हो, ये भी आप कर चुके हो, ये रहने दीजिए, ये भी रहने दीजिए। डाटा को बनाया जाता है, इसको देख लीजिए, ये इनपुट पद पर बनाया जाता है। ये प्रश्न अभी मैंने बताया था, ये रिपीट हो रहा है। व्यवस्थित वाला भी, पैकिंग वाला भी, ऑनलाइन वाला भी, ईडीपी वाला भी, ये भी, हिंदी का पहला पत्र, ये भी रिपीट हो रहे हैं। ये सब रिपीट हो रहे हैं क्वेश्चन। मीडिया आप देख चुके हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी आप देख चुके हो। ये कथन देख लीजिए अगर देखना चाहें तो आपके सामने है। फीचर हम करा चुके हैं, लैपटॉप भी करा चुके हैं, रेडियो भी तब बता चुके हैं, सिनेमा वीडियो टीवी भी, भारत में इंटरनेट के मुख्य कार्य ये भी, नई संचार ये भी, ये दोबारा सारे रिपीट हैं क्वेश्चंस। ठीक है, आगे चलते हैं हम। फिल्म मुख्यतः कैसा माध्यम है, ये भी आपका हो चुका है। ये सब क्वेश्चन आपके हो चुके हैं। ठीक है, तो ये आपके क्वेश्चंस थे, कुछ इसमें क्वेश्चंस रिपीट हो रहे थे बहुत ज़्यादा, तो जो क्वेश्चन आपको बताए हैं MCQ के लिए वो आप ज़रूर तैयार कर लीजिएगा। और जो आप थ्योरी पढ़ रहे हो वहाँ थ्योरी में से ही क्वेश्चंस MCQ के निकलते हैं, तो थ्योरी को थोड़ा ध्यान से पढ़िए, क्योंकि देखा होगा आपने जो मैंने आपको थ्योरेटिकल क्वेश्चंस कराए हैं वहाँ से सारे क्वेश्चंस बने हैं। तो थ्योरी को अच्छे से पढ़िए, MCQs वहीं से निकलते हैं, कहीं अलग से MCQs नहीं आते हैं। तो बने रहिए HINDI MIRROR के साथ। हो सकता है आपकी जो मैंने थ्योरेटिकल क्वेश्चन करा रही थी उसमें एक दो टॉपिक रह गए हैं, तो हो सकता है रात तक मैं अपलोड करूं, तो अगर नहीं कर पाई तो आप अपनी तैयारी अच्छे से करिए और हमारी तरफ से आपके लिए बेस्ट ऑफ लक कल के लिए। बने रहिए HINDI MIRROR के साथ, अपना प्यार और साथ बना के रखिए, शेयर ज़रूर कीजिएगा सभी स्टूडेंट्स के साथ।